Good morning second class open your Phulwari book. Phulwari में कल हमने लेसन रीड किया है लालच बुरी बला। तो आज हम इसका book work करेंगे। सही उत्तर पर टिक का निशान लगा। बंदर गांव में किसकी तलाश में घूम रहा था? किसकी तलाश में घूम रहा था? खाने की, शिकार की या घड़े की? किसकी? खाने की। किसकी तलाश में घूम रहा था? खाने की। नेक्स्ट क्या है? बंदर मुठियाँ क्यों नहीं खोल रहा था? भूख के कारण, गर्मी के कारण, लालच के कारण। किसके कारण? लालच के कारण। आगे क्या है? ये प्रश्न मैं आपको नोटबुक पे राइट करवाऊंगी। सही वाक्य के सामने सही का और गलत वाक्य के सामने गलत का निशान लगाओ। बंदर कई दिनों से भूखा था। राइट है या रॉन्ग है? राइट। तो आपने यहाँ क्या लगाना है? टिक लगाना है। बंदर को चने अच्छे नहीं लगे। राइट है या रॉन्ग है? राइट। रॉन्ग। चने अच्छे लगे थे ना उसको? अपनी जान बचाने के लिए बंदर दौड़ा। क्या है? राइट। बंदर बिल्कुल लालची नहीं था। रॉन्ग। बंदर बहुत लालची था। संयुक्त वाक्यों से बने तीन तीन शब्द लिखो। आधा क्या है और पूरा क्या आना चाहिए? क्या बनेगा? मक्का, छक्का, बक्का। टैट है, चिट्ठी, मट्ठा, लट्ठा। तय और तय, पत्ता, गत्ता, छत्ता। अब एक वचन और बहुवचन। मुट्ठी का मुठियाँ, गड्डी का गड्डियाँ, चिट्ठी का चिट्ठियाँ और मिट्टी का बहुवचन बेटा मिट्टी ही होता है, मिट्टियाँ नहीं होता, ठीक है? मिट्टी, मिट्टी का बहुवचन क्या होता है? मिट्टी। रंगीन शब्दों के उल्टे अर्थ वाले शब्द बनाकर वाक्यों को दोबारा लिखो। घड़े का मुंह, अब ये देखो ये ब्लू कलर का दिया है छोटा, तो आपने क्या लिखना है? घड़े का मुंह बड़ा था। बंदर खुश हो गया, बंदर दुखी हो गया। घर के अंदर बंदर था, घर के बाहर बंदर था। इन शब्दों से वाक्य बनाओ। भूखा, कोई भी वाक्य बना सकते हो आप, मैं भूखा हूँ या वह भूखा था, राम भूखा था, वह भूखा है। मैंने क्या लिखा है? वह भूखा है। सफलता, मुझे सफलता नहीं मिली। चक्कर, राम को चक्कर आने लगे। तो ये थोड़ा सा book work है बेटा, आपने लेसन रीड किया है तो आपको आसानी से आ जाएगा। इसको आपने बुक में डन करना है। Thank you.